चार दिन लगातार खाली पेट आंवले का जूस पीने के फायदे जानकर हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में हम आपको आंवले के जूस पीने के फायदे के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप सुबह खाली पेट आंवले के जूस का सेवन करते हैं तो इसके क्या-क्या बेहतरीन फायदे होने वाले हैं, ये हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आंवला औषधीय गुणों से भरपूर होता है। आयुर्वेद में भी आंवले का बहुत ज्यादा महत्व बताया गया है। यह हमारे पूरे शरीर की हेल्थ के लिए, सुंदरता के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होता है। अभी दोस्तों ठंड का मौसम आने वाला है, अब आपको अच्छे आंवले भी मार्केट में मिलने वाले हैं। आंवले का इस्तेमाल अपने डेली रूटीन में किसी न किसी रूप में जरूर करना चाहिए और हर किसी को करना चाहिए। चाहे आंवले के जूस लें, चाहे आंवले का अचार लें, आंवले की चटनी खाएं या फिर आंवले का मुरब्बा लें, लेकिन लें जरूर। यह किन किन बीमारियों में फायदा करता है, किस तरह आंवले का जूस बनाने वाला है, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों, ये देख सकते हैं कि मैंने इस तरह का आंवला ले लिया है, इसको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम इसको अच्छे से कपड़े से पोंछ लेंगे। दोस्तों, आंवले में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और सर्दी, खांसी सहित वायरल और बैक्टीरियल बीमारियों को रोकने में भी हेल्प करता है। ये हार्ट को हेल्दी रखता है। वैसे तो दोस्तों आंवले का जूस आपको मार्केट में बहुत अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा, लेकिन आप इसे घर पर भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। घर पर ही फ्रेश बनाकर इसका इस्तेमाल करें, यह शरीर को बहुत फायदा करेगा। घर पर ही हमें आंवले का जूस कैसे बनाना है, आइए जानते हैं। यहाँ पर दोस्तों आंवले को साफ करने के बाद इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। दोस्तों, आंवले के इस्तेमाल से स्किन में बहुत अच्छी चमक आती है, बालों के झड़ने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, बाल काले, घने व लंबे बनते हैं, इससे कब्जे की समस्या दूर होती है, बवासीर की समस्या से आराम मिलता है। आंवला खाने वाले व्यक्ति के पेट से संबंधित किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती, पेट अच्छा होता है, पाचन शक्ति मजबूत होती है। आपको पता ही होगा कि शरीर की अधिकतर बीमारियां हमारे डाइजेशन यानी कि पेट से जुड़ी होती है। जब हमारा पेट अच्छे से साफ होगा, कब्ज नहीं होगा, तो हम हमेशा हेल्थी रहेंगे। साथ ही आंवला दोस्तों हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। इसके अलावा आंवला आंखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ाने में मदद मिलती है। आंखों से रिलेटेड और भी कई सारी बीमारियां जड़ से खत्म हो जाती है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल करने का मैं बहुत ही आसान सा तरीका बताने वाला हूं। आपको मिक्सी वगैरह का इस्तेमाल, ग्राइंडर जार इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आपको इस तरह हमाम दस्ते में पत्थर की लंगरी में आंवले के कटे हुए पीसेस को डाल देने हैं। आपको सिर्फ एक आंवला इसमें डालना है। अगर आपके पास छोटा-छोटा आंवला है तो यहाँ पर दो आंवले का इस्तेमाल करना है और अगर आपके पास बड़ा आंवला है तो यहाँ पर सिर्फ एक आंवले का ही इस्तेमाल कीजिएगा। आंवले को छोटे-छोटे पीसेस में काट कर हमाम दस्ते में डालकर देखिए दोस्तों, इस तरह से कूट लिया है। दोस्तों, इस कूटे हुए आंवले का इस्तेमाल हम करने वाले हैं। आप चाहें तो कूटे हुए आंवले को कपड़े से छान लीजिएगा, लेकिन मैं कहूँगा आप ऐसे ही इस्तेमाल कीजिए।
आप एक कम और कर सकते हैं। इस तरह आप कद्दूकस कर लीजिए, आंवले का कद्दूकस कर लीजिए। और कद्दूकस आपको सिर्फ दो छोटे आंवले करने हैं। कद्दूकस करने के बाद एक गिलास पानी में मिला कर लें दोस्तों, या फिर आप इस कूटे हुए आंवले को एक चम्मच शहद के साथ भी चबा चबा कर खा सकते हैं। इससे दोस्तों आंवले के पूरे गुण आपको मिलने वाले हैं, पूरे फायदे आपको मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने दो तरीके बताए। एक सबसे पहले आप पत्थर के लंगरी में से कूट कर एक चम्मच शहद के साथ ले सकते हैं, या फिर इसे कद्दूकस करके एक गिलास पानी के साथ ले सकते हैं। दोस्तों जिन्हें चश्मा लगा है वो अगर डेली एक आंवले का सेवन करते हैं तो बहुत ही कम समय में चश्मा उतर सकता है। साथ ही इसके सेवन से खून साफ हो जाता है। अगर आप चाहें तो आंवले के जूस में थोड़ा सा शहद डालकर भी पी सकते हैं। इसके अलावा जिन्हें भी यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है उन्हें भी आंवले का रस जरूर पीना चाहिए। ये आप देख सकते हैं मैंने कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस किए हुए आंवले को आपको एक गिलास पानी में डालना है। इसके अलावा इसमें आप एक चौथाई चम्मच यानी कि आधी छोटी चम्मच के बराबर काला नमक ऐड कर दीजिए। काला नमक दोस्तों हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सुबह सुबह इसे आप पियेंगे तो आपका पेट भी दुरुस्त रहेगा। और इस पानी को स्वादिष्ट बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे एक चम्मच शहद। दोस्तों इस आंवले के जूस का इस्तेमाल आपको सुबह सुबह खाली पेट करना है या फिर सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले भी कर सकते हैं। इसे पीने के आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसे पीने से चेहरे पर चमक बढ़ने लग जाएगी, लंबे समय तक स्किन पर झुर्रियां नहीं आएगी, आंखों की रोशनी तेज हो जाएगी, डाइजेशन इंप्रूव होगा, शरीर के टॉक्सिन शरीर से बाहर आ जाएंगे, हार्ट हेल्दी रहेगा और कोलेस्ट्रॉल को ये कंट्रोल करेगा। शरीर में बढ़ा हुआ मोटापा कम होता है दोस्तों इससे। इसके अलावा इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, इसमें विटामिन सी होता है, लंबे समय तक आपको जवां बना रखेगा। जी हाँ, जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता। तो आप इसका इस्तेमाल लगातार कर सकते हैं, इससे पीने का कोई नुकसान नहीं होगा दोस्तों। आपको इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।